है गाईज कैसे हैं आप लोग आप लोग आप लोग जो है आप लोग बहुत यच्छे होंगे गाईज मेरे नाम है मंजे चिंग और मैं हूँ आपका ट्रेनर इस पूरे वेब डेवलोप्मेंट बूटकैम्प का तो आज के इस वीडियो के अंदर जो है आपको बूटस्ट्र को जो है अपनी website के अंदर install किया जाता है तो आगे यहां पर लैक्टाप स्क्रीन पे और यहां पर जो हमारा फोल्डर है परसनल वेब साइट वाला उसके अंदर आमने एक और प्रोजेक्ट फोल्डर बना दिया है बूटस्राप प्रोजेक्ट इसके अंदर अभी कोई भी फाइल नहीं है तो मैं यहां पर sublime text open करता हूं और यहां पर जाकर जो है सबसे पहले एक html format जो है ready करते हैं और यहां पर html लिखके और tap दबाते हैं और यहां पर मैं लिख देता हूं boot strap program right project कर देते हैं boot strap project कर देते हैं और यहां पर इसके बाद हमें क्या करना पड़त लास्ट जो हमारी video दे उसके अंदर मैंने बताए यहां पर हमें link tag का इस्तिमाल करना पड़ता है जिसके अंदर हम CSS को define करते हैं कि CSS कहां पर है कैसे काम आएगी इसके जगे पे हमें boot strap का इस्तिमाल करना है तो boot strap का इस्तिमाल यहां पर यह File हमें नहीं लिखनी है तो अब ह पर लिखते हैं और इसको जो है मैं सेव कर लेता हूं और सेव हमारा डेस्टॉप के ऊपर यहां पर जाके मैं इसको इंडेक्स.html के साब नाम से जो है सेव कर देते हैं चलिए इसको उपन कर लेते हैं तो यहां पर आप दिखते हैं जब हमने बाइडिफर्ट विदाउट बूट्स्रेप जो है करा तो यह कुछ इस तरीका हमें दिखाई दे रहा है हेलो के स्पैलिंग जो है वो मैंने गलत कर दिए तो चलो इसको सही कर देते हैं और वापस इसको रीफरेश करते हैं यह अभी हमें बूट्स्रेप का इस्तेमाल करना है तो बिसिकली हम जो है यहां पर गूगल पर जाकर सर्च करते हैं बूट्स्रेप सर्च करते हैं तो यहां पर सबसे पहला आता है getbootstrap.com तो यहा है आपका content delivery network यह content delivery network यह काफी useful है current क्या है इसका थोड़ो समय आप लोगों को explain करने के लिए यहाँ पे क्योंकि हमारा पूरा जो internet है वो हमारा चलता है यहाँ पे google open करता हूँ यहाँ पे हम लिखते हैं submarine cable map तो यहाँ पे submarine cable map.com पे चलते हैं तो यहाँ पर अगर मैं दिखा हूँ तो यहाँ पे आप देखते हैं पूरा world जो है इनी पूरी cables के साथ ही यह जो समंदर के अंदर जो cable डली है इनी के साथ में हमारा connect हो रखा है तो अब हम यहाँ पे इंडिया के अंदर हैं से for example हमारा जो web server है वो यहाँ पे ब्राजिल के अंदर कहीं पर है तो अगर कोई इंडिया से हम उस ब्राजिल वाले server को access करेंगे तो यहाँ पे काफी समय लगयागा पहले हमारे computer से request उस ब्राजिल के server पे जाएगी फिर वहाँ से वापस हमारे तक जो है वो files पहुंचेंगी तब जाकर यह open होगा तो यहाँ पर जो distance है वो बहुत ज़्यादा है तो ऐसे में हम यहाँ पर क्या करा जाता है bootstrap क्या करता है ताकि हमारी website जो है fast open हो तो ऐसे में हमारी जो libraries है यह bootstrap ने क्या अगर आप पूरे world के अंदर अपने हर location पे यहाँ पे servers create करके रखें तो अगर आप इस bootstrap के CDN network का इस्तेमाल करते हो जिसमें हम पूरा customization करते हैं styling करते हैं तो ऐसे में अगर हमारा ब्राजिल के अंदर server है तो यहाँ से जो है हमारा सिर्फ क्या फैच होगा यहाँ पे सिर्फ HTML फैच होगा बाकी जो उसका styling है वो इंडिया के local server जो bootstrap का होगा वहीं से ही यहाँ पर fetch हो जाएगा तो ऐसे में हमारी website जो है जदी open हो जाएगी तो इसलिए हम CDN network का इस्तेमाल करते हैं दूसरा यहाँ पे तरीका होता है कि आप यहाँ से जो library है इसको download कर सकते हो यहाँ से आप यह download पर click करेंगे आपके पास zip file आएगी zip find को जो है जब आप unzip करोगे तो आपके पास जो है इस तरीका bootstrap आजएगा तो यहाँ पर जाके देखोगे यह रहा JS और यहाँ पर CSS अभी CSS पर बात करते हैं क्योंकि अब तक हमने CSS को समझा JS JavaScript है तो यह हमने अभी समझा नहीं आगल यह module के अंदर हमने इसको समझने वाले हैं तो यह CSS क्या अगर open करते तो यह देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमारे पास grading के लिए अलग CSS है और यहाँ पर reboot के लिए अलग CSS है right reboot के लिए main CSS से अलग है जो main CSS है वो हमारी कौन से है यह bootstrap बाली अगर मैं इसको open करके दिखाओ हैं तो यहां पर देख सकते हैं पहले से ही हमारे पास बहुत सारी चीज़े जो है वो define करी जा है तो जैसे आप देख सकते हैं h1 से लेखे h6 तक hr के लिए जो है यह पे पहले से available है यहाँ पे p-tag पे लिए available है तो यहाँ पर जो है बहुत सारे हमारे unlist, order list वगेरा के पहले से प्रिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट हैं तो ऐसे में हमें यहां पर जो है कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है अगर एतनी बड़ी CSS आपको create करनी पड़े एक हो दिर तो इतना सारा लिखने में time बहुत जाएगा और चीजों को करके वापस test करना बहुत ही जादा time लगता है तो ऐसे में हम यहां से बहुत आसानी से जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने websites के अंदर तो अभी जो है हमने यहां पर यह लिखा अब मैं आपको cdn network जो है जो की काफी अच्छा होता है इसको use कैसे करना है तो आपको यहां पर get start पे click करना है तो get start पे click करेंगे तो यहां पर आगया आपका introduction और यहां पर लिखावा quick start और यहां पर css जो है यह आपकी copy करनी है आपको यह css की file है इसको copy करके अगर मैं यहां पर जो link tag है उसकी जगे पे हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो आप जिसके यहां पर जो है यह style sheet आगई है हमारी style sheet है link tag डला हुआ है तो जैसे ही हम यह website को open करेंगे तो अब क्या करेगा browser क्या करेगा यह link जो है यहां पर दिख रहा इस link के उपर जाकर इस file को जो है यहां पर fetch करेगा और अगर पहले से maximum website जो है bootstrap के उपर जो है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर जादा फास्ट जो है यहां से website हमारी हो जाएगी तो अब मैं इसको save करता हूँ तो अभी जो है हमारी कुछ website जब bootstrap का इस्तिमाल नहीं करा था तो कुछ इस तरह के दिख रहा था अब अगर मैं refresh करता हूँ तो अब आप देखते हैं यहां पर जो है थोड़से फांट चेंज हो गया और हमारा जो स्पेस है आपका जो बाइडिफाल्ट स्पेस होता है वह यहां पर ब्राउजर का यूज नहीं हो रहा है यह सिर्फ क्या हुआ हुआ सिर्फ हमने यहां पर बूटस्ट्राप की लिंक टैक का इस्तिमाल करा तो यह डिफ्रेंस आ गया रही अब ऐसे में आपको इसको तो हम बंद कर देते हैं और नीचे चलते हैं JS JS बिसिकली जावा स्क्रिप्ट है और जेक्वरी है तो इसमें क्या होता है कि हमारी इमेज हमारी कोई भी वेबसाइट है उसको फंक्शनालिटी देने के लिए जेक्वरी और Javascript वगएरा का हम इस्तिमाल करते हैं तो यहाँ पर आप दिस्ते हैं अगर यहां पे CSS के जरीए हम hover वगरा तो कर सकते हैं अगर मैं यहाँ पे click करता हूँ तो यह जो pop up आया है तो यह pop up जो है without the help of javascript जो है possible नहीं है तो इसके लिए हमें javascript का भी इस्तेमाल करना होता है बट अभी यहाँ पे javascript को इस्तेमाल करना कैसे है तो हमें यहाँ पर यह जो javascript की file है इनको copy करना है और अपने यहाँ पर जाकर जो भी हमारा page है उसमें यहाँ पर body tag बंद हो रहा है close हो रहा है उससे पहले यहाँ पर इसको paste कर देना है तो यहाँ पर जब आप paste कर दोगे यहाँ पर लिखो क्या लिखा हुआ स्टार्टर टेंपलेट इसके अंदर पहले से जो भी आपके required meta tags वगरा की है वो सारे यहाँ पर पहले से pre-listed है तो आप इसको copy कर सकते हैं यहाँ से और copy करके जो है इसको अगर मैं को पूरा करना है तो मैं यहाँ पर control ये करके control V कर देता हूँ तो यह मेरा startup जो है bootstrap का वो हो चुका है तो अब आप देखते हैं यहाँ पर link tag भी डला हुआ है और यहाँ पर मेरे पास jQuery और javascript तो गरारा की जो script है वो भी यहाँ पर डल चुकी है तो यहाँ पर अब अगर मैं मेरी website को refresh करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पर पूरी website जो है वो उसकी recording चल पड़ी है अब इसमें जो है अगर ये तो हो गया हमारा install करने का तरीका अब इसमें कई सारी चीजे हैं जो हैं हमें याज करनी है यहाँ पर आप देख सकते हो इस bootstrap के अंदर हमारे पास download के कुछ options हैं यहाँ से हम download वगरा कर सकते हैं CSS, J, आपके JavaScript वगरा को और हम यहाँ पर latest version का इस्तेमाल कर रहे हैं तो यह आपका starter हो गया फिर download करके आपको क्या क्या चीज़े आप कर सकते हो वो यहाँ पर available है फिर layout के अंदर आपके पास कही सारे gridding, overview और यहाँ पर layouts वगरा आपके पास available है content के लिए हमारे पास यहाँ पर कही सारी चीज़े available है फिर यहाँ पर components के लिए कही सारी चीज़े available है हमारे पास utilize के अंदर है फिर यहां पे जो है हमारे पास extend के लिए कुछ icons वगएरा available है तो यह कुछ यहां पे हमारे पास features हैं जिनका हम इस्तिमाल करके अपनी website को बिल्कुल beautiful बना सकते हैं अब मैं आपको कुछ example दिखाता हूँ कि कितने असानी से हम चीजों को design कर सकते हैं तो यहां पे मैं कुछ example को जो bootstrap के द्वारा बनाए गए हैं आप देसे तो यह सारे कुछ examples हैं जिनका हम इस्तिमाल कर सकते हैं जिनको हम देख सकते हैं कितनी आसानी से कितनी beautiful जो है आप website design कर सकते हो बहुत सारी companies क्या करते हैं कि यह bootstrap के जरी उनके पास जो web developers वगएरा उनसे theme design करवाती है तो यहां पे मैं आपको themes दिखाऊं तो आप देखते हैं bootstrap के जरी भी बहुत सारी theme अलग-अलग design करी जा सकती है तो यह कुछ themes हैं bootstrap के द्वारा design करी है यह कुछ admin panels वगएरा है यह website है तो कितनी खूबसूरत websites वगएरा admin panels वगएरा जो है हम आसानी से design कर सकते हैं इसके द्वारा यह सारा का सारा अगर एक example के लिए live आपको preview दिखाऊं तो live preview में आप देख सकते हैं यहां पे कितनी बहतरीन जो है वो website हम bootstrap के जरी जो है design कर सकते हैं तो यह कुछ उसके layout वगएरा हैं जिससे हम जो है designing कर सकते हैं अपने according तो यह जो आज की डेट में हम जो काफी जादा जो web designers वगएरा हैं वह इस bootstrap का इस्तेमाल करके बनाते हैं और कुछ जो है फिर WordPress वगएरा का जल्द भेज़ दिया जाएगा ताकि अगर आप WordPress के जरीए website design करना चाहते हैं सीखना चाहते हैं वह भी तो आपको जो है वह पूरे उसके अंदर website को अच्छी look and feel वाले design जो है वह आप कर सकते हैं तो यहां पर आप देखते हैं जैसा है आपको design चाहिए वैसे आप design यहां पर बहुत बहतरीन तरीके के जो है आप यहां से इस bootstrap के जरीए कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही फिर मिलते हैं एक और नए यह वीडियो के लिए साथ तिल यह शुख अगांड लैख यहां तेस्ट झाल झाल